दर्शकों, क्या आप जानते हैं एक ऐसे असुर के बारे में जिसने हमेशा सभी का भला ही किया है? नमस्कार दर्शकों, हमारे चैनल पर आप सभी का स्वागत है। गयासुर नामक असुर ने कठिन तपस्या कर ब्रह्मा जी से वरदान मांगा था कि उसका शरीर देवताओं की तरह पवित्र हो जाए और लोग उसके दर्शन करने मात्र से पाप मुक्त हो जाए। इस वरदान के चलते लोग भय मुक्त होकर पाप करने लगे और गयासुर के दर्शन करके फिर से पाप मुक्त हो जाते। इससे बचने के लिए यज्ञ करने के लिए देवताओं ने गयासुर से पवित्र स्थान की मांग की। गयासुर ने अपना शरीर देवताओं को यज्ञ के लिए दे दिया। जब गयासुर लेटा तो उसका शरीर पाँच कोस में फैल गया। यही पाँच कोस जगह आगे चलकर गया बन गया। देह दान देने के बाद गयासुर के मन से लोगों को पाप मुक्त करने की इच्छा नहीं गई और फिर उसने देवताओं से वरदान मांगा कि यह स्थान लोगों को तारने वाला बना रहे। तब से ही यह स्थान मृतकों के लिए, तब से ही ये स्थान श्राद्ध कर्म मुक्ति का स्थान बन गया। कहते हैं कि गया जी वह आता है जिसने, कहते हैं कि गया जी वह आता है जिसे अपने पितरों को मुक्त कराना होता है। लोग यहाँ अपने पितरों की आत्मा को हमेशा के लिए छोड़कर चले जाते हैं। गया जी क्षेत्र में भगवान विष्णु पितृदेवता के रूप में विराजमान रहते हैं। भगवान विष्णु मुक्ति देने के लिए गदाधर के रूप में गया में स्थित हैं। अतः पिंडदान के लिए गया जी सबसे उत्तम स्थान है। दर्शकों, अगर आपको हमारी ये जानकारी अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट्स में ओम नमो भगवते वासुदेवाय अवश्य लिखें। धन्यवाद।